दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया की one of the most advance city Bangalore के बारे में। सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया के नाम से फेमस बेंगलोर में इंडिया की सबसे ज़्यादा IT companies के हेडक्वार्टर्स हैं और आज के टाइम पे इंडिया का हर सॉफ्टवेयर इंजीनियर की पहली पसंद बेंगलोर ही है। बेंगलोर को रहने के लिए इंडिया की one of the best places में गिना जाता है और अभी भी बेंगलोर इंडिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग सिटीज़ में से एक है। घूमने के लिए भी बेंगलोर एक बहुत ही बढ़िया शहर है जहां आपको हिस्टोरिकल प्लेसेस, ट्रेडिशनल और कल्चरल फेस्टिवल्स, मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर और कलरफुल गार्डन से लेकर एडवेंचर, फन, अम्यूजमेंट और बेहतरीन नाइट लाइफ तक सब कुछ एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। जो चीज़ बेंगलोर की ट्रिप को और भी ज़्यादा बेहतरीन बनाती है वह है यहाँ का वेदर, जो कि साल भर बहुत ही सुहाना रहता है। बेंगलोर 900 मीटर के एल्टीट्यूड पे स्थित होने की वजह से यहाँ साल भर 15 से 25 डिग्री का टेम्परेचर रहता है, जो कि इंडिया के हिसाब से एकदम परफेक्ट माना जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे बेंगलोर के टॉप 10 टूरिस्ट प्लेसेस जो कि आपको अपनी बेंगलोर की ट्रिप में ज़रूर ऐड करने चाहिए। Number 10, Guhantara cave resort. Bangalore का गुहंतारा केव रिजॉर्ट इंडिया में इस तरह का पहला अंडरग्राउंड केव रिजॉर्ट है जहां आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली के साथ पिकनिक मनाने जा सकते हैं। इस अंडरग्राउंड केव रिजॉर्ट में आपको पुराने ज़माने के आर्किटेक्चर की फील आएगी और यहाँ indoor games, outdoor games, horse riding और रोप वॉकिंग जैसे फन एक्टिविटीज़ भी हैं जहां आप डेफिनेटली इंजॉय करेंगे। अपने स्पेशल आर्किटेक्चर और यूनिक एक्सपीरियंस की वजह से इस केव रिजॉर्ट ने बहुत ही कम टाइम में बेंगलोर में काफ़ी पॉपुलैरिटी बना ली है। Number 9, snow city. वैसे तो बेंगलोर में ज़्यादा गर्मी नहीं होती, लेकिन अगर आप समर्स में यहाँ आ रहे हैं या बेंगलोर में रहते हुए आप स्नो में खेलना चाहते हैं तो स्नो सिटी आपके लिए एक परफेक्ट प्लेस है। यहाँ आपको 0 से भी कम टेम्परेचर में स्नो में खेलने का मौका मिलेगा, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप किसी हिल स्टेशन पे एक्सपीरियंस करेंगे। इस स्नो सिटी में आपको पूरे विंटर गारमेंट्स जैसे कि जैकेट, शूज़ और ग्लव्स प्रोवाइड किए जाएंगे और आप यहाँ स्नो के साथ एक बहुत ही मज़ेदार टाइम स्पेंड कर सकते हैं। यहाँ स्नो में खेलने के अलावा आप 9D cinema में भी कुछ एक्साइटिंग गेम्स और 9D movie का भी मज़ा ले सकते हैं। Number 8, Cubbon park. Bangalore एक काफ़ी ग्रीन सिटी है और IT hub होने के बाद भी बेंगलोर में आपको काफ़ी सारे पार्क्स और गार्डन्स देखने को मिलेंगे और उन्हीं में से एक बहुत ही सुंदर पार्क है कबन पार्क। कबन पार्क 300 एकड़ में फैला एक बहुत ही बड़ा पार्क है जो कि नेचर लवर्स के लिए एक परफेक्ट डेस्टिनेशन है। अपने बेहतरीन इकोसिस्टम के अलावा कबन पार्क में काफ़ी फन अट्रैक्शंस भी हैं जैसे कि Attara Kacheri, Cubbon park museum, Seshadri Iyer national park और इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा बेंगलोर एक्वेरियम।
कबन पार्क की नेचुरल ब्यूटी और इन फन अट्रैक्शन की वजह से इसे बेंगलोर की one of the best places में गिना जाता है। Number 7, ISKCON temple. Bangalore आकर आप इस्कॉन के इंडिया के सबसे बड़े कृष्ण मंदिर में दर्शन करना तो बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। इस्कॉन दुनिया की सबसे बड़ी वैष्णव संस्थाओं में से एक है और बेंगलोर के इस इस्कॉन टेम्पल की पूरे इंडिया में काफ़ी मान्यता है। इस मंदिर का आर्किटेक्चर भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, जो कि ग्लास और गोपुरम के मिक्सचर से बना है, जो कि इसे मॉडर्न और ट्रेडिशनल दोनों तरह का लुक देता है। इस मंदिर में रेगुलरली कीर्तन और स्पीचेस चलती रहती हैं, जो कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ भगवान कृष्ण का प्रसाद भी मिलता है, जो कि बहुत ही टेस्टी होता है। Number 6, Bannerghatta national park. Bangalore के बनेरघट्टा नेशनल पार्क में आपको कई तरह के फ्लोरा एंड फोना देखने को मिलेंगे। 1971 में बने 104 स्क्वायर किलोमीटर में फैले इस नेशनल पार्क में आपको इंडिया का पहला बटरफ्लाई पार्क भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ forest reserve, aquarium, zoo, children's park, crocodile park, snake park और प्री हिस्टोरिक एनिमल पार्क भी हैं। इस बेहतरीन वाइल्ड लाइफ को आप जंगल सफारी और बोटिंग के जरिए बहुत ही करीब से एक्सपीरियंस कर सकते हैं। और अगर आपको वाइल्ड लाइफ में इंटरेस्ट है तो आपको बनेरघट्टा नेशनल पार्क में ज़रूर विजिट करना चाहिए। Number 5, innovative film city. Bangalore की innovativefilmcity India की one of the best amusement park में से एक है। ये मुंबई की फिल्म सिटी से थोड़ी अलग है। ये एक थीम पार्क है जहां हर एज ग्रुप के लिए बहुत सारी फन एक्टिविटीज़ हैं। इस अम्यूजमेंट पार्क में आपको काफ़ी सारी exciting rides, water park, dinosaur park, mirror maze, haunted mansion, tribal museum, cartoon park, Bigg Boss tour, sand beach, aqua kingdom और भी बहुत सारी एक्साइटिंग एक्टिविटीज़ देखने को मिलेगी। इन सब फन और एंटरटेनमेंट एक्टिविटीज़ के अलावा आप यहाँ कॉरपोरेट इवेंट्स, बिजनेस मीटिंग और प्री वेडिंग शूट के लिए भी हॉल बुक कर सकते हैं। innovativefilmcity एक पूरा कंप्लीट पैकेज है जहां आप अपना पूरा दिन बहुत ही बेहतरीन तरह से स्पेंड कर सकते हैं और ये एक्सपीरियंस आप अपनी लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे। नंबर 4, विधानसभा। बेंगलोर की विधानसभा यहाँ की सबसे अट्रैक्टिव जगहों में से एक है। बेंगलोर की विधानसभा इंडिया की सबसे बड़ी लेजिस्लेटिव बिल्डिंग है जो कि 600 एकड़ में फैली है। इस बिल्डिंग का आर्किटेक्चर भी बहुत ही शानदार है जो कि वाइट ग्रेनाइट से हुआ है और इसे द्रविडियन और राजस्थानी स्टाइल आर्किटेक्चर से बनाया गया है। अपने बेहतरीन आर्किटेक्चर और शानदार कॉम्प्लेक्स की वजह से इसे ताजमहल ऑफ साउथ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। इस विधानसभा के इंटीरियर्स भी बहुत ही शानदार है और स्पेशल परमिशन के साथ आप यहाँ के ग्रैंड असेंबली चैम्बर में भी जा सकते हैं।
इसके अलावा हर संडे और स्पेशल ओकेजन्स जैसे कि रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे और दिवाली जैसे टाइम पे पूरे बिल्डिंग को लाइट से डेकोरेट किया जाता है और एक लाइट शो भी अरेंज होता है जिसका नज़ारा बहुत ही बेहतरीन होता है। Number 3, Wonderla amusement park. India के सबसे बड़े और बेंगलोर के one of the best tourist attraction में से एक wonderla अम्यूजमेंट पार्क एक पूरी घूमने लायक जगह है। इस अम्यूजमेंट पार्क में 60 से भी ज़्यादा बेहतरीन राइड्स हैं जिनका एक्सपीरियंस आप लाइफ में कभी नहीं भूलेंगे। अगर आप बेंगलोर के ही रेजिडेंट हैं और अपनी रेगुलर लाइफ से ब्रेक लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये अम्यूजमेंट पार्क एक परफेक्ट डेस्टिनेशन होगा। इस अम्यूजमेंट पार्क में एक बहुत ही बड़ा वाटर पार्क भी है जिसकी एक्साइटिंग राइड से आपका मन ही नहीं भरेगा। यहाँ एक वेव पूल भी है जहाँ खड़े होकर आपको एकदम ऐसी फीलिंग आएगी जैसे कि आप समुद्र के बीच में खड़े हैं। तो बेंगलोर आकर आप इस अम्यूजमेंट पार्क में आना तो बिल्कुल भी मिस नहीं कर सकते। Number 2, Lal Bagh botanical garden. India के सबसे पुराने बोटेनिकल गार्डन्स में से एक लाल बाग बोटेनिकल गार्डन एक बहुत ही शानदार जगह है। मैसूर के फेमस रूलर हैदर अली द्वारा शुरू किया गया और उनके बेटे टीपू सुल्तान द्वारा पूरा हुआ ये बोटेनिकल गार्डन 240 एकड़ में फैला है और यहाँ दुनिया के सबसे बेहतरीन फ्लावर्स और प्लांट्स का डिस्प्ले होता है। टीपू सुल्तान ने फ्रांस, पर्शिया, इटली और अफगानिस्तान जैसे देशों से प्लांट्स और फ्लावर्स इंपोर्ट करवाए और आज के टाइम पे पूरे इंडिया में इस तरह के प्लांट्स और ट्रीज सिर्फ इसी बोटेनिकल गार्डन में उगते हैं। लाल बाग बोटेनिकल गार्डन के एक ग्लास हाउस के अंदर साल में 2 बार फ्लावर शो होता है जिसमें दुनिया भर से 20 लाख से भी ज़्यादा फ्लावर्स और प्लांट से डेकोरेशन होता है और इसका नज़ारा तो देखते ही बनता है। ये फ्लावर शो जनवरी और अगस्त में रिपब्लिक डे और इंडिपेंडेंस डे के आसपास होता है और अगर इस टाइम पे आप यहाँ आए तो इस फ्लावर शो का एक्सपीरियंस आपको डेफिनेटली लेना चाहिए। Number 1, Bangalore palace. Bangalore दुनिया के उन चुनिंदा शहरों में से एक है जहां हाई टेक टेक्नोलॉजी के साथ हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स और कल्चरल हेरिटेज का इतना शानदार मिक्सचर देखने को मिलता है और उसी हिस्टोरिकल हेरिटेज का एक एग्जाम्पल है बेंगलोर पैलेस। 1873 में ट्यूडर और स्कॉटिश आर्किटेक्चरल डिजाइन से बना ये पैलेस आर्किटेक्चर और आर्टिस्ट्री का एक अद्भुत एग्जाम्पल है। एक टाइम पे इंडियन और ब्रिटिश महाराजा का रेजिडेंस रहा ये पैलेस आज के टाइम पे बेंगलोर का सबसे बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है। अगर आपको क्लासिक आर्किटेक्चर और आर्टिस्ट्री में थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट है तो आप इस पैलेस से बहुत ज़्यादा इंप्रेस्ड होंगे। इस पैलेस के प्रीमियम वुडन इंटीरियर्स भी ट्यूडर, स्कॉटिश, गॉथिक और ब्रिटिश स्टाइल आर्किटेक्चर से बने हैं, जहां जाकर आपको एकदम महाराजा जैसी फीलिंग आएगी। इस पैलेस में विजिटर्स के लिए एक अम्यूजमेंट पार्क भी है और यहाँ 19th century की काफ़ी विंटेज पेंटिंग्स भी डिस्प्ले किया जाता है। बेंगलोर पैलेस आए बिना तो आपकी बेंगलोर की ट्रिप पूरी हो ही नहीं सकती। दोस्तों, इन सब के अलावा बेंगलोर से कुछ ही किलोमीटर दूर काफ़ी सारी बेहतरीन टूरिस्ट प्लेसेस हैं, जैसे कि world famous Nandi hills, Ramanagara, Kanakapura, Skandagiri और भी बहुत कुछ।
Bangalore में घूमने की इतनी जगह है कि इन्हें एक वीडियो में कवर करना थोड़ा मुश्किल है। तो दोस्तों, अगर आप बैंगलोर सीरीज़ का पार्ट 2 देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आप कभी बैंगलोर घूमने गए हैं तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, ये भी हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। ऑलराइट दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपके कोई सजेशंस हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। ऑलराइट दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं। Till that time, good bye.